नाग पंचमी की सबसे प्राचीन कथा, जब नाग देव बने भाई, प्राचीन काल में एक सेच जी के साथ पुत्र थे, सातों के विवाह हो चुके थे, सबसे छोटे पुत्र की पत्नी श्रेष्ट चरित्र की विदूशी और सुशील थी, पर अंतु उसके भाई नहीं था। एक दिन बड़ी बहुने घर लीपने को पीली मिट्टी लाने के लिए सभी बहुओं को साथ चलने को कहा तो सभी धलिया और खुर्पी लेकर मिट्टी खोदने लगी। तब ही वहाँ एक सर्प निकला, जिसे बड़ी बहु खुर्पी से मारने लगी। यह देखकर छोटी बहुने उसे रोकते हुए कहा, मत मारो विसे। यह बेचारा निरप्राध है। यह सुनकर बड़ी बहुने उसे नहीं मारा तब सर्प एक और जा बैठा। तब छोटी बहुने उसे कहा, हम अभी लोट कर आती हैं तुम यहां से जाना मत। यह कहकर वह सब के साथ मिट्टी लेकर घर चली गई और वहां कामकाज में फंसकर सर्प से जो वादा किया था उसे भूल गई। उसे दूसरे दिन वह बात याद आई तो सब को साथ लेकर वहां पहुंची और सर्प को उस स्थान पर बैठा देखकर बोली सर्प भाया नमसकार। सर्प ने कहा, तु भाया क कह चुकी है, इसलिए तुझे चोड़ देता हूँ, नहीं तु जूटी बात कहने के कारण तुझे अभी डस लेता। वह बोली भाया मुझसे भूल हो गई, उसकी क्षमा मांगती हूँ, तब सार्प बोला अच्छा, तु आज से मेरी बेहन हुई और मैं तेरा भाय तुझे जो मांगना हो, मांग ले। वह बोली भाया, मेरा कोई नहीं है, अच्छा हुआ जो तु मेरा भाय बन गया। कुछ दिन व्यतीत होने पर वह सर्प मनुष्य का रूप रखकर उसके घर आया और बोला की, मेरी बेहन को भेज दो। सब ने कहा की, इसके तो कोई भा नहीं था, तो वह बोला मैं दूर के रिष्टे में इसका भाय हूँ, बच्पन में ही बाहर चला गया था। उसके विश्वास दिलाने पर घर के लोगों ने छोटी को उसके साथ भेज दिया। उसने मार्ग में बताया की, मैं वहीं सार्प हूँ, इसलिए तू डरना नहीं और जहां चलने में कठिनाए हो वहां मेरी पूंच पकड़ लेना। उसने कहे अनुसार ही किया और इस प्रकार वह उसके घर पहुंच गई। वहां के धन ऐश्वर्य को देखकर वह चकित हो गई। एक दिन सर्प की माता ने उससे कहा, मैं एक काम से बाहर जा रही हूँ, तु अपने भाई को ठंडा दूद पिला देना। उसे यह बात ध्यान ना रही और उससे गर्म दूद पिला दिया, जिसमें उसका मुख बेतरह जल गया। यह देखकर सर्प की माता बहुत क्रोधित हुई, पर अन्तु सर्प के समझाने पर शान्त हो गई। तब सर्प ने धेर सारा धन देखकर बड़ी बहुने इरश्या से कहा भाई तो बड़ा धनवान है, तुझे तो उससे और भी धन लाना चाहिए। सर्प ने यह वचन सुना तो सब वस्तुए सोने की लाकर दे दी। यह देखकर बड़ी बहुने कहा इन्हें जारने की जाडू भी सोने की होनी चाहिए। तब सर्प ने जाडू भी सोने की लाकर रख दी। सर्प ने छोटी बहु को हीरा मनियों का एक अदभुत हार दिया था। उसकी प्रशंसा उस देश की रानी ने भी सुनी और वह राजा से बोली की सेट की छोटी बहु का हार यहां आना चाहिए। राजा मंत्री को हुक्म दिया कि उससे वह हार लेकर शीगर उपस्थित हो मंत्री ने सेट जी से जाकर कहा कि महरानी जी छोटी बहु का हार पहनेंगी वह उससे लेकर मुझे दे दो। सेट जी ने डर के कारण छोटी बहु से हार मंगा कर दे दिया। छोटी बहु को यह बात उसने अपने सर्प भाई को याद किया और आने पर प्रार्थना की भाईया रानी ने हार छीन लिया है तुम कुछ ऐसा करो कि जब वह हार उसके गले में रहे तब तक के लिए सर्प बन जाय और जब वह मुझे लोटा दे तब हीरों और मनियों का हो जाये सर्प ने ठीक वैसा ही किया जैसे ही रानी ने हार पहना वैसे ही वह सर्प बन गया यह देखकर रानी चीक पड़ी और रोने लगी यह देखकर राजा ने सेट के पास खबर भेजी की छोटी बहु को तुरंत भेजो सेटची डर गए कि राजा ना जाने क्या करेगा वे स्वयम छोटी बहु को साथ लेकर उपस्थित हुए राजा ने छोटी बहु से पूछा तुने क्या जादू किया है मैं तुझे दंद दूंगा छोटी बहु बोली राजन ग्रिश्ट तक शमा कीजिए यह हार ही ऐसा है कि मेरे गले में हीरों और मनियों का रहता है और दूसरे के गले में सर्प बन जाता है यह सुनकर राजा ने वह सर्प बना हार उसे देकर कहा अभी पहन कर दिखाओ छोटी बहु ने जैसे ही उसे पहना वैसे ही हीरों मनियों का हो गया यह देखकर राजा को उसकी बात का विश्वास हो गया और उसने प्रसन होकर उसे बहुत सी मुद्राएं भी पुरसकार में दी चोटी वह अपने हार और इंसहित घर लोटाई उसके धन को देखकर बड़ी बहुने इर्श्या के कारण उसके पती को सिखाया कि छोटी बहु के पास कहीं से धन आया है यह सुनकर उसके पती ने अपनी पतनी को बुला कर कहा ठीक ठीक बता कि यह धन तुझे कौन देता है तब वह सर्प को याद करने लगी तब उसी समय सर्प ने प्रकट होकर कहा यदि मेरी धर्म बहन के आचरन पर संदेव प्रकट करेगा तो मैं उसे खालूंगा यह सुनकर छोटी बहु का पती बहुत प्रसन हुआ और उसने सर्प देवता का बड़ा सतकार किया उसी दिन से नाग पंचमी का त्योहार मनाया जाता है और स्त्रिया सर्प को भाई मान कर उसकी पूजा करती है